गुरु किर्पा के कारणी ये सेलेक्शन मानले पॉसिबल हो पाया है पहली बार में पलस टू के साथ सेलेक्शन हो गया है वेटे का बढ़ी आमानले फंक्शन और गेनाइज कर रही है जीची यही इससे ज़्यादा मतुल्म और ज़्यादा खुशी बढ़ जाती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती जी हाँ दोस्तों आज हम अमारी एक और फैमली से मिलने वाले और जानने वाले हैं कि आज वो कैसा मैसुस करें और साथ साथ में हमारे स्टूडन से भी बातचीत होगी और उनसे जानेंगी कि उनका सक्सेश बंदा क्या है हलो बेटा क्या नामा अपका मनौज जूड़ी फ्रों सिर्शा मनौज कैसा मैसूस कर रहे है आज आप काफि अच्छा फिल हो रहे ही जालाई कि अप अच्छा पूल रहे है रहाँ दूर अक्रण दूरी च्छा मत्fahrणी के साथ किया बात है तो ँनकल ला भी~~ आप कैसा मैसूस कर रहें आज बढ़िया मैसूस कर रहें नहीं धॉट जब हो रहे साथ करण और के लिए क्या कहना चाहेंगे गुरु किर्पा के कारणी ये सलेक्शन वाले पॉसिबल हो पाया है क्योंकि ये मेरा बैटा पलस्टू के अंदर यहां आया था सिर्फ एक साल के अंदर सिर्फ बारा महिनों के अंदर और इसको वाले हरियाना का सबसे बड़िया जो मेडिकल कोल जरोब तक मिला है सिर्फ गुरु किर्पा के कारणी पॉसिबल हो पाया वरना ये पॉसिबल नहीं था एक साल के अंदर आपने कर दिखाया जो की एक बहुत बड़ी उपलब दी आपके लिए तो मैं आपसे जाना चाहूंगा कि क्या वो स्ट्राटेजी थी कोई एक जो बहुत अच्छी रिवीजन हमारी हुई जिसे 11 पी साथ सा स्ट्रॉंग हो गया और 12 तो चली रहा था तो वह मैंने साथ सा स्ट्रॉंग कर लिया क्या बात है मैं मैं आपसे पूछना चाहूंगा आपको कैसा महसूस हो रहा है बेटे का सेलेक्शन हो चुका है बहुत तो एक बात बताईए कहते हैं कि मां का एक बहुत ही अहम करदार होता है बेटे की जिन्दगी में उनकी सक्सिस में आपका वो करदार आपने किस तरह नभाया बस जैसे पैरेंट्स को निभाना चाहिए पहला बैस गुरू कृपा का सुरू हुआ था तब ही हमा आ गए थे मतलब आपने यहां शिफ्ट किया जस्त कि इनकी स्टडीज के लिए क्या बात है तो इनको सल्यूट है आपकी मौम को भी सल्यूट है क्योंकि इन्होंने भी बहुत बड़ा एक रोल निभाया है आपके सक्सिस में और मामा जी है तो आप बताईए आप कैसा मैसूस कर रहे ह बचा कामयाब हो गया और आगे इसका पविश्य उजवल हो तो सुब कामना इसको अपनी फामली का नाम रोशन किया है और मनुझ उसके लिए आपको बहुत बहुत कंग्राचुलेशन्स आपकी आने वाली लाइफ जर्नी के लिए मैं आपको बेस्ट अफ लग करना चाहू Thank you sir